चलिए हम डिज़ाइन करते हैं फीचर सेक्शन, यानी कि ये वाला सेक्शन। तो ये वाला सेक्शन पूरा स्टेटिक है हमारा, इसमें हमको ज़्यादा कुछ करना नहीं है। तो इसके लिए हम लोग रीजन ऑलरेडी बना चुके हैं, सिर्फ हमको रीजन में प्रिंट करवाना है ये वैल्यू। तो ये फीचर सेक्शन पूरा का पूरा मैं कॉपी करूँगा यहाँ से, ये फीचर सेक्शन है और फीचर सेक्शन के अंदर जो कंटेनर क्लास है वो मेरे को कॉपी करना है। तो मैं यहाँ से इस पूरे सेक्शन को कॉपी करता हूँ। ये मैंने कॉपी एलिमेंट किया। यहाँ पर मैं जाता हूँ ब्लॉक लेआउट के अंदर, ये मैं स्ट्रक्चर के अंदर गया और ब्लॉक लेआउट के अंदर गया। ब्लॉक लेआउट के अंदर मैं ये वाला ब्लॉक क्रिएट करूंगा और उसको फीचर पर रेंडर करूंगा और इस रीजन को प्रिंट करवाऊंगा। इतना काम मुझे करना है। तो मैं यहाँ ब्लॉक लेआउट पे गया। ब्लॉक लेआउट पे जाने के बाद में मैंने क्या किया यहाँ पे कि कस्टम ब्लॉक मुझे क्रिएट करना है। तो मैं जाता हूँ फीचर वाले सेक्शन के ऊपर और यहाँ पे मैं एड ब्लॉक करता हूँ और यहाँ पर एड कस्टम ब्लॉक करता हूँ। यहाँ पे मैं लिखता हूँ फुल एच टी एम एल, तो यहाँ पे मैंने फुल एच टी एम एल किया, सोर्स में गया मैं और यहाँ पर मैंने इस वैल्यू को प्रिंट किया और इस वैल्यू को यहाँ पर आप देखोगे आप तो ये जो है हमारा फीचर ब्लॉक, इसमें इमेजेस अभी नहीं आ रही, तो हमको इमेज यहाँ पे अपलोड करनी पड़ेगी। तो पहले हम लोग ब्लॉक क्रिएट कर देते हैं। ब्लॉक क्रिएट हो जाने के बाद में हम लोग देखिए कुछ इस तरीके का ये जो ब्लॉक आ रहा है, ब्लॉक क्रिएट हो जाने के बाद में हम लोग इमेज अपलोड करेंगे ड्रूपल के अंदर। तो ये ब्लॉक क्रिएट हो गया है और इसके रीजन में मैं यहाँ पे सब कुछ रेडी है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फीचर ब्लॉक। तो हम लोग यहाँ पर फीचर्ड ब्लॉक कर देता हूँ और इसको सेव कर देते हैं हम लोग यहाँ पर, ठीक है। अब इसको ब्लॉक को रेंडर करना है। ये तो हम लोगों ने ब्लॉक क्रिएट किया, अब ये ब्लॉक क्रिएट हो गया है। यहाँ पे मैं इसका डिस्प्ले हटा देता हूँ और इसको मैं फीचर वाले सेक्शन वाले रीजन पे प्रिंट कर देता हूँ। सिंपल, ये मैंने किया। अगर आप एच टी एम एल की बात करोगे तो देखिए यहाँ पर मेन बैनर के बाद में फीचर सेक्शन आ रहा है, तो मेरे को ये एक डिव चाहिएगा जिसमें मुझे ये क्लास लगानी पड़ेगी। तो मैं जाता हूँ पेज डॉट टी पी एल में, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये टेम्पलेट है और टेम्पलेट के अंदर यहाँ पे पेज डॉट टी पी एल है। पेज डॉट टी पी एल में यहाँ पे आप देखोगे तो ये मेन बैनर है। मेन बैनर के नीचे मुझे इस वाले सेक्शन को प्रिंट कर देना है। तो मैं यहाँ पे एक डिव क्रिएट करूँगा और डिव में मैं यहाँ पर ये क्लास लगाऊंगा। तो आप देखोगे ये डिव क्रिएट हो गया है। Div dot, I don't know क्यों नहीं ले रहा है सिस्टम, डिव। तो मैं एक डिव क्रिएट करता हूँ। यहाँ पे मैंने डिव, और डिव के बाद यहाँ पे मैं ये वाली क्लास लगा देता हूँ जो मैंने कॉपी की है। ये पूरा हो जाने के बाद में मेरे को इसके अंदर वो रीज़न प्रिंट करना है, तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पर पेज डॉट, अब ये मैंने कहाँ से लिया है रीज़न, तो मैं इन्फो फाइल में जाता हूँ और इन्फो फाइल में यहाँ पर आप देखोगे तो फीचर सेक्शन ये रीजन है मेरा, तो इसको मैं यहाँ प्रिंट कर देता हूँ फीचर सेक्शन ये, और फाइल को यहाँ पर सेव कर देते हैं हम लोग। अब अगर हम देखेंगे अभी तो यहाँ पर इसके नीचे फीचर सेक्शन आना चाहिए, लेकिन अभी हम लोगों ने इमेज अपलोड नहीं की है। तो एक बार मैं यहाँ पे ड्रस सी आर रन कर देता हूँ, तो मैंने यहाँ पे ड्रस सी आर रन कर दिया। अब इस पेज को मैं एक बार प्रिंट करता हूँ, इस पेज को मैं एक बार रीलोड कर रहा हूँ, तो देखिए सब चीज़ आ रही है, लेकिन अभी आइकॉन यहाँ पर नहीं आ रहा है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, हमको इस इमेज को अपलोड करना पड़ेगा। तो हम लोग चाहते हैं यहाँ पे आ, यहाँ पे मैं जाता हूँ कंटेंट सेक्शन के अंदर, ये मैं कंटेंट सेक्शन में गया हूँ और मीडिया अपलोडिंग का एक सेक्शन यहाँ पर आता है। मीडिया अपलोड भी हो सकता है और फाइल अपलोड भी हो सकता है। तो जैसे मैं मीडिया अपलोड में गया और यहाँ पर मैंने एड मीडिया किया, राइट। अब एड मीडिया में मैंने लिया इमेजेस, ठीक है, इमेजेस, और यहाँ पे मैं फाइल को सेलेक्ट करता हूँ। तो जो प्रोजेक्ट है मेरे पास में, यहाँ पे मैं जाता हूँ और ये एसेट्स में जाता हूँ, इमेजेस वाले सेक्शन में जाता हूँ और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सारी इमेजेस को मैं अपलोड कर देता हूँ। तो आप देखोगे ये वाली इमेज मेरे को चाहिए थी। यहाँ पर सबसे पहले तो मैं ये जो आइकॉन आ रहा है इसको अपलोड कर देता हूँ। यहाँ से हम लोग इसके कैप्शन को ले लेते हैं। हमने ये आइकॉन अपलोड किया है ये वाला, जिसमें टोटल फ्लैट स्पेसेस दिखा रहा है, तो हमने इसको ले लिया, राइट। अभी इसको मैं सेव कर देता हूँ, ठीक है। इसी तरीके से सारे इमेजेस को मैं अपलोड करता हूँ। यहाँ पे इमेजेस में जाता हूँ मैं और यहाँ पे जो है वो मैं सेकेंड आइकॉन, सेकेंड आइकॉन यानी कि जो दूसरा आइकॉन है ईमेल वाला, वो मैं ले लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं ईमेल लिख देता हूँ सिंपल और इसको पब्लिश कर देता हूँ। उसके बाद मैं जो तीसरा आइकॉन है उस पर जाता हूँ, मैं वापस से यहाँ जाता हूँ, ईमेल वाला हो गया, इन्फो आइकॉन, तो मैं यहाँ पे इन्फो लिख देता हूँ सिंपल, ये इन्फो, और यहाँ पे इसको मैं पब्लिश कर देता हूँ। उसके बाद में जो आइकॉन है फिर से मैं जाता हूँ और एक आइकॉन और ऐड करता हूँ, यहाँ पे मैं जाता हूँ और यहाँ पर जो है वो मैं इन्फो आइकॉन टू और इन्फो आइकॉन थ्री, इसको लेता हूँ यहाँ पर। तो इन्फो आइकॉन यहाँ पर इन्फो टू कर देता हूँ इसको, इन्फो टू, और यहाँ पे इसको सेव कर देता हूँ। तो आप देखोगे इतनी सारी मीडिया यहाँ पे अपलोड हो गई, लेकिन अभी हमारा काम ख़त्म नहीं हुआ है। हम कंटेंट में जाएंगे, कंटेंट में जाके देखेंगे तो देखिए यहाँ पर मीडिया वाला जो सेक्शन है या फाइल्स वाला जो सेक्शन है, इसमें आप जाओगे तो आपको यहाँ पर ये तीन इमेज मिल जाएगी। लेकिन हमको कितनी इमेज चाहिए यहाँ पर, एक दो तीन चार इमेज चाहिए। चार इमेज चाहिए तो यहाँ पर कौन कौन सी इमेज है, एक दो वन टू थ्री फोर, चार इमेज हम लोगों ने अपलोड की है और आई थिंक यहाँ पे चार इमेज ही, तो चार इमेज हमारी अपलोड हो गई है। अभी हमको ये दो इमेज और अपलोड करना है, एक ये वाली इमेज और एक ये वाली इमेज। तो इन दो इमेजों को अपलोड करने के लिए हम सबसे पहले ये वाली इमेज पे जाते हैं और ये फीचर डॉट करके इमेज है हमारी, तो इसको हम लोग किस तरीके से अपलोड करेंगे, यहाँ पे मैं जाता हूँ एड मीडिया पे जाता हूँ, फाइल्स को सेलेक्ट करता हूँ, एड मीडिया पे जाता हूँ और फाइल्स को सेलेक्ट करता हूँ, राइट। तो मैंने एड मीडिया पे गया और यहाँ पर मैं फाइल्स को सेलेक्ट करता हूँ। एड मीडिया पे गया, फाइल्स को सेलेक्ट सेलेक्ट किया मैंने और यहाँ पे फीचर्स डॉट जेपीजी करके कोई इमेज आएगी यहाँ पे, फीचर फीचर्स, ये फीचर्स इमेज हो गई, इसको मैंने अपलोड किया यहाँ पे, ये फीचर्ड इमेज हो गई। दूसरी इमेज कौन सी थी, देखो फीचर्ड इमेज के बाद में फीचर आइकॉन इमेज, तो फीचर आइकॉन इमेज भी अपलोड करनी पड़ेगी। तो वापस से मैं एड मीडिया पे जाता हूँ, ये वापस से मैं एड मीडिया पे गया और एड मीडिया पे जाने के बाद में मैं इमेज में गया, इमेज में जाने के बाद में यहाँ पे जो है वो फीचर आइकॉन इमेज जो है वो मुझे चाहिए, तो ये फीचर आइकॉन इमेज मैंने ऐड कर दी यहाँ पे और इसके आगे मैंने लिख दिया फीचर आइकॉन और इसको मैंने यहाँ सेव कर दिया। तो आप देखोगे सारी इमेज अपलोड हो गई, लेकिन अभी इमेज को हमको पाथ देना पड़ेगा यहाँ पर। तो मैं जाता हूँ वापस से स्ट्रक्चर के अंदर और ब्लॉक के अंदर, तो ब्लॉक लेआउट में गया, ब्लॉक लेआउट में जाने के बाद मैं कस्टम ब्लॉक लाइब्रेरी में गया, फीचर ब्लॉक को मैंने यहाँ एडिट किया। एडिट करने के बाद सोर्स में मैं जाऊँगा और वन बाय वन करके सारी इमेज का पाथ जो है वो मुझे चेंज करना है। तो सबसे पहला जो पाथ है इमेज का वो है फीचर और फीचर आइकॉन से रिलेटेड। तो मैं कंटेंट में जाता हूँ, ये कंटेंट में ओपन किया मैंने और फीचर इमेज, तो ये फीचर इमेज का पाथ हो गया और फीचर आइकॉन, तो फीचर आइकॉन इमेज का पाथ भी यहाँ पर होगा। ये फीचर आइकॉन इमेज हो गई और ये फीचर इमेज हो गई। तो मैं फीचर इमेज को यहाँ से कॉपी करता हूँ मैं कॉपी लिंक एड्रेस किया मैंने। कॉपी लिंक एड्रेस करने के बाद में यहाँ पे जो इमेज है वो यहाँ पे मेरे को फीचर इमेज दे देना है। सिंपल, ये मैंने फीचर इमेज यहाँ दे दिया। और फीचर आइकॉन, तो फीचर आइकॉन इमेज भी मैं इसी तरीके से कॉपी करूंगा। यहाँ पर आप देखोगे तो फीचर आइकॉन इमेज हो गई और यहाँ पे मैं जाके कॉपी, कॉपी लिंक एड्रेस किया। कॉपी लिंक एड्रेस करने के बाद में यहाँ पे आप देखोगे तो ये फीचर आइकॉन इमेज को मैं यहाँ से फीचर आइकॉन इमेज लगा दूंगा। तो इस तरीके से ये जो है वो पूरा इमेज आ गई। अब जो दूसरी इमेजेस मेरे को चाहिए, यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हुआ है क्या? एक minute, feature anchor tag image SRC, ठीक है। अभी यहाँ पे मेरे को फिर वन बाय वन सारे आइकॉन इमेज में ऐड करने हैं। तो ये जैसा हो गया हेडिंग। अब मुझे दूसरा चाहिए था 250 M2 वाला जो आइकॉन है वो चाहिए था, राइट। तो वो कैसे मिलेगा मेरे को? यहाँ पे, यहाँ पे आइकॉन के लिए भी इमेजेस ऐड की होगी या सीएसएस से लगी है वो देखना होगा मेरे को। हाँ, यहाँ पर इमेजेस है, देखिए ये इमेजेस है, तो मेरे को ये आइकॉन चेंज करना है। तो सबसे पहले मैं इन्फो की बात करता हूँ, तो इन्फो आइकॉन को ओपन कर लेता हूँ। ये मैंने इन्फो वन आइकॉन को ओपन किया और इन्फो वन आइकॉन ओपन होने के बाद यहाँ पे मैं इसको अपडेट कर दूंगा इन्फो वन आइकॉन को। तो यहाँ पे मैं गया और यहाँ मैंने कॉपी एड्रेस किया और यहाँ जाकर मैं जाऊँगा और यहाँ पर मैं इन्फो वन डॉट पी एन जी की जगह इसको रिप्लेस कर देता हूँ आइकॉन को। सेकेंड दूसरा आइकॉन मुझे चाहिए तो मैं यहाँ इन्फो टू ले लेता हूँ। तो ये इन्फो टू पे पे गया, ये इन्फो टू आ गया, ये इन्फो टू आ गया। उसी तरीके से मैं यहाँ पे इन्फो थ्री लूँगा जो कि ईमेल आइकॉन है, तो मैं यहाँ से इन्फो थ्री ले लूँगा जो ईमेल आइकॉन है, और ये इन्फो फोर भी ले लूँगा यहाँ पर मैं।
ये तो यहाँ पर सारे आइकॉन मैंने ऐड कर दिए, ठीक है। अभी मैं इसको सेव करता हूँ और हम लोग देखते हैं आउटपुट में क्या रिजल्ट है इसके। तो हम चलते हैं होम पेज पे और इस पेज को मैं करता हूँ रीलोड। तो देखिए पूरा look and feel as it is आ गया। अभी मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो ये पूरा थर्ड जो ब्लॉक था वो मेरा डिज़ाइन हो गया। अभी हम एक चीज़ और कर सकते हैं कि इसको हम लोग एक टेक्सोनॉमी बना के या एक कंटेंट टाइप बना के और वहाँ से भी इस चीज़ को हम लोग लेके आ सकते हैं। तो अगर वहाँ से लेके आएंगे तो जिस तरीके से हमने ये ब्लॉक डिज़ाइन किया था उसी तरीके से ये वाला ब्लॉक भी हमारा डिज़ाइन हो जाएगा।